तो आप लोगों को तो पता ही होगा कि Visakhapatnam के वाइजैग में क्या हुआ। वहाँ मौजूद एलजी पॉलीमर chemical plant से Styrene gas के लीक होने के कारण एक लड़की सहित करीब 11 लोगों की मौत हो चुकी है। तो आइए सबसे पहले इस Styrene gas को अच्छे से समझते हैं कि ये है क्या। स्टायरीन मुख्य रूप से एक सिंथेटिक केमिकल है जिसे विनाइल बेंजीन या एथेनिल बेंजीन के नाम से जानते हैं। यह एक कलर कलरलेस लिक्विड है जो आसानी से इवापोरेट हो जाती है, जिससे एक मीठी गंध निकलती है। इसमें एक और केमिकल होता है जो अनप्लीजेंट स्मेल देता है। इसका use rubber, plastic, insulin pipe, खाद कंटेनर इत्यादि को बनाने में किया जाता है। स्टायरीन जब गैस में कन्वर्ट होता है तो ये ह्यूमन बॉडी को कई प्रकार से हानि पहुंचाता है, जैसे कि इससे आपको स्किन इरिटेशन होगा, सीरियस आई इरिटेशन होगा या आपकी आंख को कम्प्लीटली डैमेज कर सकता है। ये अनबॉर्न चाइल्ड के हेल्थ को काफ़ी हद तक डैमेज कर सकता है, इवन जान भी ले सकता है। जब ये गैस इन्वायरमेंट में फैल जाए तो सांस लेना जहर के समान होगा। उस एरिए में, जिस पर्टिकुलर एरिया में ये लीक हुआ है, लंबे समय तक इसके संपर्क में रहने के कारण आपके ऑर्गन्स कम्प्लीटली डैमेज हो सकते हैं। अब हम इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला को देखते हैं कि इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला क्या होता है। इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है C six H five C H C H two और सी एच और सी एच टू के बीच में डबल बॉन्ड होता है। टू डी में इसका केमिकल स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होता है। यहाँ पर इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि इसका टू डी में इसका केमिकल स्ट्रक्चर कैसा दिख, दिख रहा है। अब और बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए अब हम इसको थ्री डी में कन्वर्ट करते हैं और थ्री डी में देखते हैं कि इसका केमिकल स्ट्रक्चर कैसा है। अच्छे से समझने के लिए आप इस थ्री डी फिगर को देखो। इसमें आप देख रहे हो कि 8 डबल बॉन्डेड है और 12 सिंगल बॉन्डेड है, यानी कि ये इसमें 8 डबल बॉन्ड होंगे और 12 यानी।